परिशानिया थी लेकिन अब से कुछ ऐसा नहीं होगा क्योंकि अपसे हम लोग बिल्कुल सही तरीके से पर तरीके से सब्सकों कम्प्रीट करने जा रहे हैं ओके सब्सक्राइब रहेगा क्लास में सब्सक्राइब करें तरीके सब्सक्राइब करें लोग के पास सबसे पहले सवाल यहीं आता की कारवन इट्स कंपाउंट चेप्र क्यों पर रहें वाइंट वैंट यह अंट इस अधिक एडिया आइडिया कोई आइडिया है चलो हम लोग देखते हैं अब से पहले हम लोग बात करते हैं कारबन अट्मोस्पेर में यह इन अट्मोस्पेर इट एग्जिस्ट इन नीचर आप इस जी रो पॉइंट जी परसेंट इन दे फर्म आप होता है और कारबन अर्थ क्रस्ट में इन अर्थ क्रस्ट अर्थ क्रस्ट इट एग्जिस इन दा फॉर्म यानि 0.02 परसेंट इन दी फार्म ऑफ हाइड्रो कारबन यान यान की कोल पेट्रोलियम कोल पेट्रोलियम इस एक राइंकी फॉर्म में कुछ है किocar दो सबसे होते हैं वह बात है कि के रखेशल प्रॉपर्टी जिसकी वाज़े से काटी मिल्यंस और तो कारबन में जाने मिल्यों ओफ कंपाउंथ एसालिये हमने इसकी प्रसलिया बर्मलग बढ़ने अलगी रग दिया और वोग ने के पूंद हो into three parts okay one is the organic chemistry यह हम लोग पहले फिजिकल केमिस्ट्री बोल लेते हैं फिजिकल केमिस्ट्री ऑगे सेकिंड वन इस जिसमें हम लोग फिजिकल प्रपरटीज के बारे में पढ़ते हैं जैसे के आ जैसे कि हमारे पास फिजिकल केमिस्ट्री में हम लोग पढ़ा है अभी मोल कॉंसेप्ट पढ़ते हैं लोग मोल कंसेप्ट फिजिकल केमिस्ट्री का पार्ट है जिसमें हम लोग वाल्यूम वाल्यूम प्रेशर इसके बारे में पढ़ते हैं वह हमारे पास क्या होती है फिजिकल केमिस्ट्री होती है उसके बाद हमारे पास आती है इन और गनिक केमिस्ट्री ए इन और गनिक केमिस्ट्री जिसमें जनरली हम लोग इनकर सप्सक्रिंज जाने जैसे एसंग और लॉघ्बॉट कुछबंद इंत फॉल्ख ख्यां यानिяжनगी पिरियरिक क्लासिफिकेशन पिरियर ग्लासिफिकेशन कि कि आपके स्लेवर सेweg देटा सी केशन अफ एलिमेंट्स जो है वह हमारे पास इन औरगेंशेटिक्ष्ट का पाट ठीक है और उसके बाद हमारे पास आता है अगय के मिस्ट्रीज और गेनिक के मिस्ट्यूंज स्में हम लोग ओरगय कंपाउंट्स एनि माघंक रबंकर बन की लेट्रो कार्बन लेट्बन एंड दियर डर्यवेटिप देर डर्यवेटिप लिए डर्यू कार्बन थे बारे में हम लोग पढ़ते हैं तो पहले इसको फटा-फट से कॉपी कर लिए पड़ाफट से देन यूदॉ लेट मिनो झाल झाल यहां पर हमारे पास जो हम बात करें की कार्बन हमारे पास एक एलिमेंट है जो की एक्सिस करता है एक्सफेर में 0.03 परसेंट इन दी फर्म ऑफ करबन डैक्सेट और यही एलिमेंट कार्बन अध्क नमें जीरो फॉइंट जिरो क्या est में उसकी फॉर्म में में एक्स करता है जहां है कि हमने किमिस्ट्री को तीन पार्ट में डिवाइड किया है फिजिकल केमिस्ट्री इन और्गनिक सबी Yuво में के बारे में यह सब हम लोग फीजिकल के मिज़मों लोग एसब Giango is block elements टीट इड कंड एलेमेंट टी ब्लॉक एलेमेंट एफ बिलॉक पर करें तो पिरियोड क्लासिफिकेशन साफ भारे में घ्ला जो हमारे इसमें है में यानिकि हमारे पास जो आपका इसे इन बसए और और जो आ पने पड़ा है और यह आपका इन और खोड़ने केमिस्टिय 3 और ऑपर आपक के हटे सोदस्त ऑब कैए दाँ वारव दार इन फिसीकलल केमिस्ट्रीज़ वल्यूम एड और इन विप्राइब करती है विद श्टैडी आफ हीड्रो कारबन्स यानी हीड्रोजन और कारबन के सब्सक्राइब करेंगे कि क्या होता डेरिवेटिव का मतलब ओके डानल लेट्स मूफ शुड़ाइब फार्दर तो जास्टे मिनट वह प्रक्राइब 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 ह्रु कрь मिन प्रक्राइब झाल झाल कि आज़े आज़े चलते हैं तो दूसरा हमारे पास क्या वज़ा है कि कार्बन इस तरह का वर्ट साइड नेचर रखता है वाई कार्बन इस सो वर्सेटाइल वर्सेटाइल इन नेचर नेचर में इतना वर्सेटाइल क्यों है तो उसका सवाल और जवाब हमें अभी मिल जाएगा अगर हम लोग कारवन की बात करते हैं तो हम लोग पहले कुछ elements को लिखते हैं यहां पर हमारे पास hydrogen है and here we are having the helium hydrogen is going to have one electrons and helium is going to have the two electrons then lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, then sodium, then magnesium, aluminum, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine and then argon अगर मैं electronic configuration लिखता हूं सबकी यहां पर मेरे पास आएगा 2,1 then 2,2 2,3 2,4 2,5 2,6 2,7 2,8 इसके बाद कितना भी आगे चले जाओ जो मुझे में बताना है वो यह है कि carbon वो सबसे छोटा element है carbon वो सबसे छोटा element है जिसके outer most shell में 4 electron होते हैं size में सबसे छोटा या सबसे पहला it is the first element from the beginning which is going to have 4 electron in its outer most shell यानि कि उसके shell में 4 electrons होते हैं यह हमारे पास सबसे पहला element है first first element to have to have 4 electrons electrons in outer most shell अच्छा तो फिर इससे क्या फाइदा है इससे यह फाइदा है कि यह एक बार में 4 electron होने की वज़ा से चार different item के साथ bond बनानी capability रख सकता है यानि it can make bond with 4 different items यह चार different item के साथ bond बनानी capability रखता है और इसी वज़ा से हम बोलेंगे कि कार्बन में यहां पर यह हमारे पास ऐसे डिप्लेट्स पूरे हो जाएंगे इक साथ 4 के साथ bond बनानी capability रखता है अगर हमारे पास कुछ ऐसा होता जिसमें जिसके पास सिर्फ एक electron होता आउट्र मोशल में तो वह एक बार में सिर्फ एक electron के साथ bond बना सकता है या एक element के साथ बना सकता है सो because of its tetra valency carbon का millions of compounds क्यों है क्योंकि carbon हर तरह से bond बनानी capability रखता है यह chain भी बना सकता है यहाँ पर दो बन चुके है एक उपर बना देगा एक नीचे ब्रांच बना लेगा उपर इस तरह से भी चलते चले जाएगा सो because of its tetra valency it has the capability to make bonds तो पहली बात हम बात करते हैं कि यह है tetra valent atom this is this is tetra valent tetra valent यानि it has it has four valency four valency और four valency होने के वाज़ा से it can make bond with four different atoms means it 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 can make bonds with four similar four similar x x or different अलग अलग तरह के different atoms atom at a time at a time time एक साथ at a time मैंने एक साथ बॉंड बना सकता है चार के साथ चार similar और चार डिफेंट अलगे साथ बास सकता है तो फिर अगर हम बात करते तो ठीक है तो तो ऐसी क्या खास बात है कि फिर सिलिकॉन को हम लोग सिलिकॉन तो नहीं बनाता है तो उसका जवाब यह है कि अगर हम लोग अगर हम लोग देखते हैं तो यहां पर हमारे पास बीच में हैं कार्बन और उस कार्बन में पहले हमारे पास यह रहा और दूसरा हमारे पास यह रहा और अगर हम लोग सिलिकॉन को देखते हैं तो सिलिकॉन में पहले यह रहा दूसरा हमारे पास यह रहा और तीसरा हमारे पास यहां पर हमारे पास है दो इलेक्ट्रों में के लेक्ट्रों को हम लोग रिप्रेसंट करेंगे 12345678 और हेर वी हाब दी आउटर मोस चैल के लेक्ट्रों को उन्दों ग्रीन से रिप्रेसंट कर रहेते हैं 12341234 तो अगर आप देखोगे चोटा साइज होने की वज़ा से यानि दूसरी हमारे जो पॉइंट है इंट्रावलेंसी के साथ सेकंड पॉइंट हमारे पास है है इसमाल साइज साथ बनारा है है उसी तरह से यहाँ पर है यहां पर हमारे पास इसका देप Layout Rap अ जुका है यहां पर भी हमारे पास देपलेट पूरा कुछांन यहां के केस में पहलेक्ट्रों क्लाउड है वो हमारे पास बहुत पास है यानि की बहुत पास है तो यहां से यहां तक का जो डिस्टन्स है यह से यह हम बोल बोलेंगे दी डू टू उस्मॉल साइस लिडू टू अगन यू टू nuclear force force in carbon to the bonded pair of electron to the to the bounded pair of electron bounded pair of electron is more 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 then then silicon silicon comparison में अगर आप देखोगे कि ये nucleus से दूर हो गया ये nucleus से दूर हो गया तो हम बोलेंगे ये वाला जो distance है ठीक है ये हमारे पास है short distance short distance short distance और ये हमारे पास क्या है bonded pair of electron का ये हमारे पास है long distance large distance large distance large distance तो जितना ज्यादा distance होगा bonded pair of electron में यानि clouds में nucleus से from nucleus nucleus so electron cloud के बीच में जो distance और nucleus के बीच में डिस्टेंस है silicon में extra shell होने की वाज़ा से ज़्यादा बड़ा distance as compared to that of carbon smaller size होने की वाज़ा से हम बोलेंगे कि effective nuclear force effective effective nuclear force जिसको हम लोग Z effect भी बोलते हैं वो ज्यादा है किसमे carbon में as compared to that of silicon इसलिए bond ज्यादा stable रहता है that's why the bond is more stable in silicon silicon में ज्यादा stable bond होता है बेटा समझ में आया है नहीं आया है small size छोटा size होने की वज़ा से जो बाउटर मोशल पास में होने की वज़ा से ये बांडेट पेर अफ लेक्टोन को अच्छे से अट्राक कर लेता है आइस कंपारेशन तो यह तो यह तो यह तो यह तो यह तो यह तो इनके इलेक्ट्रॉन को फोल्ड करने के इसके नुक्लियस में ज्यादा है क्योंकि पास में यह तो यह तो यहां पर मैं लिएता हूं देश है यह एक टू मेक नौर इस्टेबल बॉर इस्टेबल बॉर्ड यानि की बॉन्ड वी करने होता इस्टेबल बॉन्ड और स्ट्रॉंगर बॉर्ड बॉन्ड ऑक्याट इट थ्वन में आया यह डाउट है you canishka but I got it yes sir okay so please copy this one yes झाल से को पिकना शुरूब झाल से को पिकना शुरूब बरसाइल का मतलब क्या होता कि इतने सारे माझन बना पाता है आृट हुआ कि वाटेट समझ आया कि नो डाउन किया तो मुझे बता देना फिर हम लोग आगे चलेंगे फटा-फट से दान सब नेक्स्ट वन वन से किंट से ओके ओके कि पर दान से कि अपके आया प्राइब लोगी से इस हम आगे बता दान से अगए बता है कि उसार एंट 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 का मेन हुआ हुआ है okay let's move further so have you done draw this one small size 2nd just note it down and make this one okay झाल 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 okay so let's start so let's move let's to the next point so we have studied tetravalency small size are responsible for making the large number of compounds moreover is the third point is the covalent bond let carbon make covalent bond covalent bond covalent bond carbon carbon has four electrons electrons in its force valence electron like that then look for valence electron valence electron so so it make bond by sharing sharing its four electron to complete its octet octet complete करने के बाद उसको हम लोग बोलते हैं sharing bond so such bond such bond is such bond is called is called कोवलेंट बॉर्ड इस तरह के बाउन को म लोग कोवलेंट बाउन बोलते हैं और सबसे मज़े की बाद यह हैं कि ये second most stable बांड होता है mechanism it so यहां पर कुच फीचर यह है कि कोवलेंट बाउन कोविलेंट बॉर्ड is the second strongest one of chemical covalent bond is stable and second strongest bond second stronger bond bond after ionic bond after ionic bond ionic bond के बाद ये जो बाद होता है कोवलेंट बाँस्टेबल होता है तेट्स वाई एट्स वाई इट्स फॉर्म stable compound stable compound if you bond stable to compound with stable and the last point is last point is the catenation property and this is very important this one is the last one this is the third one and last one is the catenation catenation what is catenation catenation क्या होती है तो catenation property को हम लोग बोलते हैं self linking property self linking property का मतलब जैसे कोई एक आटम है ठीक है सो जैसे हमारे पास एक oxygen एक में वह दूसरे oxygen के साथ bond कर जाता है तो यह self link कर गया इसी तरह से एगर मैं बात करता हूं की chlorine atom के साथ बांड बना लेता है इस तरह से ozone में हमारे पास इस तरह से अगर हम बात करते हैं तो इस तरह से हमारे पास ठीक है मतलब बांड बनता है तीन के साथ बांड बना लिया इस तरह से सलफर एस एट में हमारे पास कुछ इस तरह से एक सलफर यहां एक सलफर यहां फिर एक सलफर यहां फिर एक से लिए यहां सो कुछ इस तरह से सलफर के आठ एटम सापस में जॉइन करते हैं ठीक है टू थ्री फॉर फाइफ सिक्स सेविन वन टू थ्री फॉर पाइफ सिक्स तो सेविन एट इस तरह से नहीं होता है इस एक मॉलिक्यूल को अगर हम लोग बना है तो इसी तरह से भी बना सकते हो कि सलफर के इस तरह से सलफर के आठ आटम्स आपस में जॉइन करके एस एट मॉलिक्यूल बनाते हैं पीचियल फाइफ है वी कुछ इसी तरह से हमें देखने को मिलता है ठीक है मॉलेंगे इस एट इस इस सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी यानि कि एक अलिमेंट अपने ही जैसे इस सिमिलर एलेमेंट से लिंक कर जाए उसको हम लोग केति इसन प्रॉपर्टी बोल तक अब यहां पर सलफर ऐसे थाउजंड्स ओफ कार्बन थाउजंड्स ओफ एटम ऑफ आटम एटम कें जॉइन कें जॉइन थाउजंड्स ओफ एटम्स कें जॉइन कार्बन के केस में थाउजंड्स ओफ एटम्स जॉइन कर सकते हैं ठीक है अगर मैं इसको बताऊं तो कार्बन की केस में क्या होता है आच में कर सकते हैं ऐसे 水 नंक में थो इस तरह से ज्वाइन कर सकते हैं ऍटर mainly कि अब यह ब्राँच में चूशन प्लाइं थो इस तरहा है यह से लिए issue से तरह से हमारे पास यह और यह खतम नियोट शोले सिरन फार मैं करके अलग-अलग बना सकते हैं, so self linking property को हम लोग बोलेंगे कि carbon के पास small size होने की वज़ा से covalent bond बनने की वज़ा से और tetravalency होने की वज़ा से catination property को carbon maxima strain तक शो करता है, और कोई दूसरे क्यों नहीं शो कर पाते हैं, उसके simple सा reason यह है या तो उनका small size नहीं होगा, या वो tetravalent नहीं होंगे, या वो covalent bond नहीं बनाते होंगे, so हम बात करते हैं, की due to, पहले मैं लिख देता हूं, catination क्या है, catination, ठीक है, so हम लो लेंगे, it is a self linking property of an element, it is the self linking, self linking, okay, self linking, it is the self linking property, property of an element, by the virtue of which, by which, by which ही का देते हैं, an element element can make bonds make bond with its own kind own kind any similar atoms में जैसे एन के बीच में कले एन के बीच में चैनल परफटी इंस finden के बीच में करेंक बीच मैं के अन के बीच में कसे सब апe बट इन केस ऑफ कार्बन के केस में क्या होता है की कि डूटू समॉल साइस टेटरा वेलेंसी और कोवलेंट बॉन्ड की वजह से कार्बन इस प्रॉपर्टी को मैक्सिमम एक्सेंट तक शो करता है यहां पर सिर्फ टू तक अब तू अब टू टू अब टू तू अब टू तो लेकिन कारबन कहां तक सोब्सक्रटा 1000 तक मतलि­ब बहुत आगे तक शो करता है ठीक है तो दूट इन केस ऑफ कार्बन दूटू को इन केस ऑफ कार्बन को ऑफ कार बन due to small size small size covalent bond bond and tetra valency tetra valency carbon show this property to the maximum extent carbon show catenation property catenation property to the maximum extent to the maximum extent maximum extent as a result of which as a result it makes bond make makes bond in it makes bond in in branch branches straight chain straight chain rings etc okay got it so catenation property carbon due to small size covalent bonds and tetra valency show catenation property maximum extent show got it got it oh yes sir oh okay okay to catenation property maximum extent show to the maximum extent okay got it got it yes so हमें यह समझ में आगे कि catenation property क्या है catenation property self linking property और यह thousands of carbon atoms यानि thousands of carbon atoms इस तरह से जोइन करते चले जाएंगे आगे तक up to thousands of carbon atom can join मैं लिख देता है आप है up to thousands of carbon atom can join okay समझ में आया गाट इट कोई डाउट अनिश्का एन असीला नो तो इस वज़ा से carbon चार property है एक तो है कोवलिंट बॉंड एक है आपके पास टेट्रावलेंसी के स्मॉल साइज और एक है कटी नेशन को मैक्सिम एक्सिंट तक शो करना जिसकी वज़ा से carbon जो है वो मैक्सिम एक्सिंट तक शो करता है अब एक कुश्यन आता है मारे पास examination में की बोथ यहाँ पर कुश्यन आएगा बोथ both silicon silicon and carbon are tetravalent are tetravalent but but silicon can make can make chains chain up to seven eight silicon atom bond it together together while carbon while carbon can make chain up to hundred of thousands of carbon carbon atom bond it together ऐसा क्यों होता है बताव जवाब बताएए जवाब बताएए मेरे बच्चों प्यारे से जल्दी से बतावा फड़ा फट से इस जवाब होगा इस लीकॉन में और carbon में दोनों में चार-चार लेक्रों होते हैं लेकिन carbon जो होता है वो तो thousands of carbon तक बना रहा है बांड लेकिन हमारे पास जो carbon है वो तो thousands of hundreds of thousands of carbon एक सांट जोइन कर सकते हैं लेकिन यहां पर हमारे पास सिलिकॉन से सास से आर्ट तक के बाद बांड इस्टेबल नहीं रहता तरसर क्यूं जवाब लिख लेते हैं यहां पर आंसर अच्छे से बांड बना पाते हैं तो इसका हम लोग जवाब लिख लेते हैं यहां पर आंसर अच्छे से बिकास अफ इसमाल इसमाल साइस कर बन अटम बंद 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 पर ऑ फिर अलेक्रॉंस the bounded pair of electrons has more effective force more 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 effective nuclear force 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 then then the bounded the bounded pair of electrons in silicon as a result as a result the stable the stable more stable bond the more more stable bond bond is formed in in carbon than silicon what it what it yes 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 ठीक है और एस वाइल कि ब्राकेट में लिएगा ब्राकेट में यहाँ पर एक लाइन लिख लिए उपर की कार्बन एस टूशल्स वाइल silicon as theory shells okay so because of a small size of carbonate I mean a carbon has two shells when silicon has three shells the bounded pair of electrons has more effective nuclear force than the bounded pair of electrons in silicon okay as a result the more if you are more stable bond is formed in carbon then you can got it एकाई निश्चा थाइड़ा निश्चा दाओ निश्चा हो जास जा सब्सक्राफीं जारे आगे यह सब्सक्राइब टेट ओके यह सब्सक्राइब टेट टेट यह सब्सक्राइब तो ले तो लेक्ट समूव फॉर्धर वट इस पोवलिंट बाइब टोविलिंट बाइब और दिबांट पॉन वाई शेरिंग ठीक है उसको अम लों क्या बोलते हैं को बिलंड बॉल the bond formed by sharing of electrons is called covalent bond okay why there is a need to share the bond if Catalunya की ज़र दसकूइ को एक अशल में हैं वो aक क्लिमिट तक लूज कर पाथा जैसे एक मेरे पास और यहां पर मेरे पास चार है तो जब मैं इसमें एक को लूज करता हूं इसका साइस जो है वो छोटा हो जाएगा क्यों क्योंकि अब वही नंबर आप प्रोटॉन जो है ग्रेटर नंबर आफ लेसर नमबर फ्ट्राण को अट्रक कर रहा है कि सीम नमबर फ्रोटाउन ले लेसर नमबर फ्रेक्टरॉंज तो साइज क्या हो जाएगा साइज छोटा हो जाएगा कारवन पॉजिटिव हो गया अब इसमें से लिकालना मुश्किल होगा अगला एलेक्ट्रॉन ठीक है तो अगर सपोस करो मैंने यह वाला भी लूज करा दिया तो इसका साइज और छोटा हो जाएगा मिस्यूंग टीक है अब इसमें दो एक्ट्रॉन दे गए मैं उसके बादे इसको भी हुलिका दिय तो का साइज और च्छोटा हो जाएगा कि में इस में अब एक लेक्ट्रॉन रह साइगा तो इसका सीस झाना होले जाएगा बहुत ही छोटा जागे मंदब एक दो ही लेक्ट्रॉन बोचेंगे इसको निकालना में बहुत एक मिनेट बेटा इसको निकालना में बहुत है कि नुकलेस है एस इलेक्ट्रॉन आप बढ़ते जाएंगे अधे लेक्ट्रॉन सार्विंग्स वाइक कार्वन इस में यहां पर समझाता हूं कार्वन कांट लूज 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 इस पूर इलेक्ट्रॉन इंड मेक अईवनिक बॉन इसका जवाब यह है कि जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन लूज करता है इसके अंदर जो प्रोटॉन है वह कितने द्यादा इस्टिल यहां पर हमारे पास सिक्स प्रोटॉन हैं सिक्स इलेक्ट्रॉन है ठीक है यहां पर हमारे पास फाइफ जब एक लेक्ट्रॉन रिमूफ कर देगा तो फाइव इलेक्ट्रॉन होंगे लेकिन सिक्स सिक्स प्रोटॉन होगे तो सिक्स प्रोटॉन कम नंबर ऑफ लेक्ट्रॉन को जब अट्राक करेंगे न तो उनके बीच्वे फोर्स ऑफ अट्रक्शन बहुत ज्यादा हो जाएगी तो उसकी वैसे अटम का साइज डिक्रीज कर जाता है टू इलेक्ट्रॉन and six proton okay so size as as the number as an atom as an atom start losing losing its electron electron this size the size of atom decreases because because the lesser sorry the because the greater number of electron because the greater number of proton are attracting are attracting the lesser lesser number of electron so electron so the size size of atom decreases which make it very hard to remove the next electron which make make it hard to lose the four electrons the lose the four electrons समझ में आया तो यह चार लेक्टोन को लूज नहीं का सकता क्यूंकि size decrease करें sizes decreasing okay got it we can make it like this way we can make it like this size यहां पर decrease कर रहा है okay sizes size is decreasing okay okay and nuclear force बढ़ रही है इसलिए size decrease कर रहा है got it कि जितना छोटा size होगा उतना ही उसमें से इलेक्ट्रॉन को लिखानना बहुट टाफ हो जाएगा और उसको आप उसमें से बहुत जादा energy लगे इसलहीं हमेशा के लिए और यह चैनल को गेंट्वी नहीं नहीं कर सकता क्योंकि छार लेक्टवन करेगा तो साइस बढ़ जाएगा क्योंकि लेक्ट बेट्राइव अलोफ उटेंग अप्रॉट तो रिपर्शन और चार को भी नहीं यह लूज कर सकता था है तो इस इसे शेयर करता करता को इंडॉट सब्सक्राइब फिर सेरिंग सो शेरिंग में क्या होता कि हमारे पास दो नुक्लिए जोंगे एक इसके व्याँ अध्यूस होगा दूसरे कार्बन का निफलすब बनिक लेसोगा तो शेरिंग इलेक्ट्रॉंस तो अगर मैं यहाँ पर लिखता हूं कि वाई कार्बन कांट गेंट पूर इलेक्ट्रॉंस एंड मेक नेगेटिव ले चार्ज आइन्स वाई कार्बन कांट गेट पूर इलेक्ट्रॉंस and make make an iron an iron क्यों क्यों नहीं मना सकता carbon minus 4 क्यों नहीं मनता उसका simple जवाब है a powerful nucleus a powerful powerful nucleus is required required to hold to hold for extra electron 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 which which the carbon do not have the carbon carbon don't have carbon के पास उतना power नहीं है ठीक है कि वो चार लेक्टान को गेन कर ले उतना उतनी पावर नहीं है ठीक है तो यह चार गेन तो कोभिलेंट बॉंड को बनाताए जैसे अब अगर हम लोग की बात करते हैं तो जैसे युक्त का अगर हम लोग फेकी बात करते हैं इन्क मोलिकूल तो नाइट्रोजन के इस режव में एट्रोमेश इसको तीन चाहिए तो तीन तीन की शेरिंग करेगा पांच हो गए यहाँ पर भी पांच और तीन-तीन की शेरिंग करके इट विल मेक भी एट यहाँ पर आट हो चुके है यहाँ वी हाब दी एट इलेक्रॉंस ओके सब्सक्राइब नायम थे एब नाइट्रोजन यह फित्सक्राइब बॉल्ड लाइन स्ट्रक्टर्ट्र कि यह डायश इस्ट्रक्चर है गॉट इट इस तरह से अगर मैं बोलता हूं कार्बन डाइक सेट का स्ट्रक्चर बनाना है तो कार्बन बीच में रख दीजिए उसके पास चार एलेक्ट्रॉन उक्सिजょन इस थे तो वो दो की शेरिंग और करने के लिए यहाँ पर भी दो की शेरिंग करेगा आठ करने के लिए थे अच्छा एलेक्टरन री पाड़िसिपेट करते है बंडिंग मेंचान तो ओनली ऐनली यहां पर मैं दूसरे गलर से लिख देता हूं ओनली वैलेंस एलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट इन बांडिंग पार्टिसिपेट करते हैं इन बांडिंग के एंबारद है थे सिर्फ इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करेंगे ऑलें बांडिंग में यहां पर आप दिकोगे कि यहां पर हमारे पास तरह से करबन तरह से यहां पर भी कुछ आठ एलेक्ट्रों ऑक्सिजन की हो जाएंगे और कार्बन के कुछ इस तरह से हमारे पास आठ एलेक्ट्रों हो जाएंगे कि स्योटु कि समझाया बेटा कि यह सर्थ समझाया यह से पका कि यहां पर आप इसको देख सकते हैं और इसी तरह से अगर मैं का बनाता हूं तो छोटर में 7 एलेक्ट्रों का तो सिर्फ एक ही पार्टिसिपेट करेगा तो एक ही कोई के मैं जंफे होगी यहां पर करने के लिए तो तो एकड़िसीपेशन आढ़ को जाएगी उसके बाद धस ऋने लिखेस के बैट से है कि महले क्लाव यहां पर बना दीजिए कुछ इस तरह से क्लोरीन को बोल सकते हैं कि यहां पर मारे पास इसी तरह से हम लोग देखते हैं अगर हम लोग देखें तो यहां पर हमारे पास एच है तो एस सेंटर लेटा में तो हम लोग एस को यहां रख दीजिए एस के आउटर मोशल में कितने लेक्ट्रों होते हैं तो एट इर लेक्ट्रों में चार ळलता को संवाल 될 है तो इक औक औक सिजन यहां रखिए एक औक सीजन को 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 उसके बाद हमारे पास आरहा है है आई अजिपलेट हमारे पास यह आ अगया वास्ट सेकेंड उसके बाद हमारे पास ऑक्सिजन भी औक्टेट पूरा करता है तो ऑक्सिजन का ओक्टेट यह आगी हमारे पास यह हमारे पास ऑक्सिजन का ओक्टेट है आठ पूर है और यहां पर आप देखेंगे कि कि सब्सक्राइब कर दो के साथ इन दो के साथ यहां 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 पर गलत बना दिया यहां पर मुझे इसको पूरा लेना है ऐसे कि इस तरह से आप देखेंगे यहां पर सलफर के आउटर मोशल में कितने लेक्टर आ चुके हैं 12345678910 1120 तो यहां पर हम बोलेंगे एट सेंट्रल एटम सेंट्रल एटम सेंट्रल एटम सलफर इस गोईंग टू है है कि असलफर है इस त्वाल एक्सक्राइब उल्ट्रोंग यह इस तरह सब्सक्राइब बढ़ जाना अक्रेट मतलब आठ की जह को बोलते कि आठ आठ करने इनको जैसे यहां पर आठ करना ता कर दो हुआ को यहां पर सफटार के आउटर मोश्यल में आप अलेक्टान भी हो सकते हैं अब वाइस अलफर केंफ मोर देने इने इलेक्टान से बाइस इसका जवाब नगार्ण की ऐड्रेशन नर्ते टूमेंट टूइट टूस्ट थार्ड शेल 3rd shell shell has a limit as a limit of 18 electrons 3rd shell maximum 18 electron सबढ़ माया तो तर पाइब यह कर सकता है जबकि और oxygen वगरा क्यों नहीं कर सकते क्योंकि oxygen में electronic configuration रती 2,6 oxygen की case में so can have maximum 8 electron can have maximum हम एक इलेक्ट्रॉंस इसमें सिर्फ एक सब्सक्राइब हो सकते हैं तो इसलिए सलफर की एक सब्सक्राइब लेकिन औक्सिजन में सिर्फ आठी हो सकता है आठ स्व्राइब रखी दें सकता किसी केस मैं जैसे एक लास्ट के साथ समझा देता हूं अगर मैं अटू की बात करता हूं कि तो यह श्टरचीन के पास कितने लेक्ट्रॉंस होते हैंते हैं कि विभाब दी जो अमेशा यह गर मैं ऐसे ऑक्सिजन हमने बनाए दो दो इलेक्ट्रॉं तो मैं मान लेता हूं कि यह नाइट्रोजन के हैं और यहां पर एक ही बच्राइश है तो मान लेता है यह वाला जो oxygen है वो इसके साथ अगर बान्ड बना रहा है ऐसे और दूसरा वाला oxygen तो मैं डूसरे कलर से बनाता हूं ताकि जब अच्छा लगेगा समझ में जब आएगा अच्छे से इन टुका केस कलर थोड़ा सा अच्छा होना चाहिए सो अगर हम लोग आशिवन Meer के स्थें यहां पर हमारे पास नाेट्रोजन के पास पांक हो होते हैं तो यह हैं पांच नाइस के दो उइंगे बना देता हूं और दो मैं यहां बना देता हूं कि अब दो Oxygen है तो दो Oxygen के लिए मैं कि एक oxygen दो यहां पर एսे ऊपर शूम झाल ऑब एक यहां। पेजित आसके इसकेशन झाल झाल जाएन पर इसके बीडिरा नर्लिह गणेवां तुम देखोगे कि तो 4 और यहां पर हमारे पास हो गाए ते यहां पर हमारे परण हो गये हैं कितने गया हैं va ado है तो इन केस में हमारे पास नाइट्रोजन है इस हैविंग एविंग और देन गोर देन एट एलेक्ट अविच इट कांट है विच एट कांट है उसके पास आठ स्यदा नहीं दो एक न्युक्त एक एट कांट है है रिजिए एकर्णेबबस डूश्ट कर दों कर本े कि पीसल्ट टू अब टूछस्ट मिकस एक तो शिट सीर्ण उप घा विऔर गान इंहाँए parce which has a limit of of only only eight electrons which has a limit of only eight eight electrons की उसकी लिमिट है कि सेक्ट में सिर्फ माक्सिमम एन ओर तू है तो तू कमा फाइफ इसके पास आठ ही आ सकते इसके पास आठ स्यादा नहीं आ सकते तो यह क्या करेगा यह क्या करेगा यह एन को कुछ इस तरह से एक ओ को बोलेगा एक कुछ इस तरह से जहां समझ नада आि इस तरह से बनाएगा ऑ यहां पर है हमारे पास और एक तो यहां पर है है और आप ऍधंधन यह क्या करता 1, 2, 3, 4, 5, 6 अच्छा, NO3 होता है वो फिर तो एक काम करते है न इसमें NO, तो इसकी वैसे यह यह नहीं बनेगा, यह नहीं बनेगा, तो यह क्या बनेगा फिर यह एक electron को इसको lose कर देगा हमेशा के लिए, और यह हमारे पास बन जाएगा NO2 positive, यानि NO2 positive is possible, यह possible है, क्यों पॉसिबल है क्योंकि इसको यह वारे electron को lose करना पड़ेगा, has to lose has to lose इसको जब लूस करेगा, तो NO2 is possible, समझ में आया? यह नो, NO2 plus is possible, it is it is not possible यह possible नहीं है, ठीक है? समझ में आया? आज के लिए पर रखते हैं, मिलते लिए ग्लास में, thank you